ये बात है फरवरी 2019 की जब कुछ मचवारे मचली पकडने के इरादे से इटली के एक तटसे समंदर में पहुँचे जब वो समंदर के बीचो बीच थे तो उन्हें कुछ दूरी पर कुछ तैरतावा दिखा शुरू में तो उन्हें लगा कि शायदे कुछ लकडी के टुकडे हैं लेकिन जब पास जाके उन्होंने देखा तो वो ये देखके हैरान रहे गए कि वहाँ पर दो हीरन तैर रहे थे ओ माई गॉड अब ये हीरन समंदर के बीचो बीच कैसे पहुँचे ये आज तक एक रहस्य है बहराल उन मचवारों को दिल से धन्यवाद क्योंकि उन्होंने उन हीरनों को बचाने की सोची तो उन मचवारों के लिए एक लाइक तो बनता है उस्टेलिया से मार्क नाम का एक लड़का अपने पिता को लेके जैसे ही हिंदमासागर में मचली पकड़ने के लिए पहुचा तो कुछ दूरी पर उन्हें पिंक कलर की बोल लुमा एक बहुत बड़ी सी चीज दिखाई दी शुरू में तो उन्हें लगा कि शायद कोई नाव पलट गई है लेकिन थोड़ा पास गए तो समझ माए ये नाव तो नहीं है लेकिन बहुत अजीब सी चीज थी लेकिन जब बिल्कुल पास पहुचे तो उन्हें समझ में आ गया था कि वेल की डेट बोड़ी है अगर आपको इन फ्यूचर कुछ ऐसा दिखे तो तुरंत उसे दूर भाग जाईए नहीं तो आपकी जान भी जा सकती है होता कुछ ही हो है कि वेल के मरने के बाद उसके अंदर के बैक्टीरिया गैस पर्यूस करने लगते हैं अब हुआ कुछ ही हो की बोरियत की वज़े से वो चारों लड़के जोक्स क्रैक करने लगे और उनमें से कुछ जोक सर्दारों पर थे जब भी वो सर्दारों वाले जोक्स क्रैक करते सर्दार जी को बड़े ध्यान से देखते हैं कि अगर तुम्हें पूरी मुंबई में कोई सरदार बिखारी मिल जाए तो उसे मेरी तरसे सोड पे दान कर देना वो चारो लड़के पूरे दिन मुंबई घुमते रहे लेकिन उन्हें कहीं सरदार बिखारी दिखाई नहीं तब उन्हें समझ में आ गया कि हम मजाग जरूर उड़ाते हैं लेकिन इससे महंती लोग होते भी नहीं हैं गाइज इन और ऐसे मेंजिंग वीडियो के लिए शेर, सब्सक्राइब और लाइक वीडियो में